कितने ही अच्छे हों कागज पानी के रिष्टे कागज के नाओ से दरिया पार नहीं होता। राजस्थान की सियासत में नेता कागज के नाओ से सियासी दरिया पार करने में लगे हैं। और जिस तरह के हालात हैं आप देख रहे हैं। किस तरह से केंद्रिय जल सक्ति मंत्री गजेंदर सिंग और राजस्थान कॉंग्रेस के मुखे सचे तक महज जोशी में तू-तू-मै-मै हो रही है। अब महज जोशी ने गजेंदर सिंग को भगोडा कहा तो गजेंदर सिंग ने कहा कि बताईए कहा नहाए अपने अवाज के नमूने देने के लिए हैं। फेक है। मैंने किसी बीजेपी नेता से बाचीत नहीं की, ना ही मेरा संपर्क रहा है गजेंदर सिंग नाम के किसी बीजेपी के नेता से। हाँ वह दिवंगत विधायक कॉंग्रेस के जो थे बलब नगर से उनकंगर से ज़रूर बाचीत किया करते थे। विस्विन्द सिंग कह रहे हैं किया डॉक्टर टेप है छेरचाड की गई है मैंने कभी इस तरह की बाते नहीं की तो सवाल उठता है कि जिस भौरलाल सर्मा को मुख्यमंत्री निवास में बुला कर अगले दिन पाइलेट के खिलाफ प्रेस कॉन्फरेंस कराने की कोशिश की विस्विन्द सिंग मुख्यमंत्री निवास के चक्कर लगा रहे हैं क्या वह भगोरे नहीं है इसलिए कहा जा रहा है कि जिस तरह के हालात है उसमें कॉंग्रेस घिरती भी नजारा रही है अगर अपने विधायकों के खिलाफ का रवाई करती है तो कॉंग्रेस की राजनी पुलिस के क्राइम ब्रांच ने नोटिस दिया तो कह रहे हैं कि किन-किन धारावां में नोटिस दिया जाना चाहिए था दिल्ली पुलिस को पता नहीं पहले कह रहे थे यही मुख्य सचे तक दूद का दूद पानी का पानी होगा जब दूद का दूद और पानी का पानी ह वक्त आया तो कह रहे हैं कि जांच ठीक नहीं हो रही है जांच किसकी ठीक होनी है एंटी करप्सन बीरो की तो फिर वह जांच हो क्यों नहीं रही है दस बहिनी से ज्यादा का वक्त हो गया मगर एंटी करप्सन बीरो ने किसी को भी जांच के लिए नहीं बुलाया है क्योंकि जो दो किरदार उस टेप में तथा कतित रूप से हैं, वह मुक्यमंत्री अशोग घलोत के करीबी हो चुके हैं। इसलिए धर को आग लगी है घर के कारणामे से हैं। आप गुस्से में पाइलेट गुट के खिलाफ कारवाई तो कर दिये, फोन तो जारी कर दिये, यह न सोचे कि किसी दिन एक होंगे तो फिर क्या होगा। अब गजेंदर सिंग कह रहे हैं कि बताईए कहां आना है, तो कॉंग्रेस क्या बताए कहां जाना है, क्योंकि जहां जाएंगे, वहां तो कॉंग्रेस के दोनों विधायकों को भी बुलाना पड़ेगा। इसलिए कह रहे हैं कि कॉंग्रेस अपने बनाए हुए चक्रियों में फस गई है क्योंकि बुरे काम का नतीजा हमेशा बुरा ही होता है टेलिफोन टेपिंग को लेकर देश की कई सरकारें गिरी है बड़े बड़े नेताओं ने इस्तिफा दिया है लेकिन हम उम्मीद नहीं करते हैं कि राजस्थान में भी कोई नेता टेलिफोन टेपिंग को लेकर इस्तिफा देगा क्योंकि अब तो आप बाजार में जाएंगे तो दुकानों के बाहर इस्टिकर लगा होता है फैसन के इस दौर में गारिंटी की च्छाना करें इसलिए मौजूदा सियासत के दौर में नेतिक्टा की च्छाना करें लेकिन पबलिक कम सिकम इतना तो चाहती ही है कि आप राजनीत साफ सुथरा करें दूसरी तरफ प्रदेश अध्यक सतीष पूनिया ने अपनी ताकत दिखाई तो वसंद्रा गुट में खलवली मची हुई है रुहिताज श्वर्मा नोटिस लेने के बाद कह रहे हैं विनास काले विपित बुद्धी किसका विनास काल है वो दिख रहा है क्योंकि सतीष पूनिया पर जो आरोप लगाए गए वो बहत बचकाने है सतीष पूनिया के लिए कहा गया कि मौजूदा बीजेपी नितित्तु कुरोना काल में घर बैठा था और कहीं भी दिखाई नहीं दिया जबकि सतीष पूनिया परदेश के एक मात्र ऐसे निता है जो जनता के बीच में रहने की वज़े से दो दो बार कुरोना ग्रसित हुए दिल्ली जब वो मेदानता में जा रहे थे उस दिन भी वो जनता के बीच थे मेडिया को इंट्रिवू दे रहे थे इसलिए इस तरह के आरोब सतीष पूनिया पर चस्पान नहीं हो सकते हैं इस कोरोना काल में भी लगतार वो बीज़ेपी कारिकरताओं के बीच रहे चुनाओं में घूमते रहे लेकिन जो लोग सतीष पूनिया के लिए कह रहे हैं कि कहीं भी मौझुद्ष नहीं दिख रहा था उन लोगं को यह भी सोचना चाहिए जिसके लिए हम कह रहे हैं, जिसकी वगालत कर रहे हैं और पिछले दाई साल से है कहां क्या कभी दिखाई दिया, क्या कभी लोगों के दुखदर्द के साथ खड़ा रहा, इसलिए इस तरह के अनरगल प्रपंच करने से पहले खुद को देख लेना चाहिए, लेकिन हो यही रहा है, कॉंग्रेस हो या बीजेपी अपना नहीं देख रही है, दूसरों पर ज्यादा ध्यान दे रही है, कि दूसरा गुट क्या कर रहा है, कम से कम अपना देख लेते, तो दूसरे गुट की कोई जरोती नहीं पड़ती, आयस्थान तक कि लिए यापूर से शरक पुमार